Hello everyone, Kanoje sir here and welcome to you on Student Point Academy. Students, today's in this video we are going to study chapter number 15 Pictograph, class 4 Mathematics. So students, आपने स्टैंडर्ड थर्ड में हैंडलिंग डेटा पढ़ा है, ओके? हैंडलिंग डेटा जो है, हैंडलिंग डेटा के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन आपने पढ़ी है, हैंडलिंग डेटा में पिक्चर के अकॉर्डिंग हम इंफॉर्मेशंस बताते थे, जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते थे उसके अकॉर्डिंग हम आंसर्स देते थे। आप इसकी जो इमेजेस देखेंगे इससे ही आप समझ में आ जाएंगे। देखिए इस तरह के आपने कुछ डायग्राम, इस तरह के टेबल्स आपने देखे होंगे, है ना, इस तरह की टेबल आपने जरूर देखी होंगी, कुछ इस टाइप की टेबल आपने देखी होंगी स्टैंडर्ड थर्ड के मैथ्स में, जो कि चैप्टर का नाम था, जो लास्ट चैप्टर था आपके बुक में, हैंडलिंग डेटा। इस हैंडलिंग डेटा पर ही डिपेंड करता है Pictograph. उसे पहले हैंडलिंग डेटा के नाम से आपने जाना, अब उसी चैप्टर को आप नए नाम से जान रहे हैं जो है pictograph. Okay, picto means picture, P I C T U R E, picture, picture मतलब चित्र। ओके, चित्र, पिक्चर, पिक्चर से ये वर्ड लिया गया पिक्चो। ओके, तो पिक्चो यानी पिक्चर, चित्र, और ग्राफ, ऐसा ग्राफ, पिक्चर को दिखाकर शो किया गया ग्राफ यानी कि Pictograph होता है। तो यहां पर देखिए ये पिक्चर्स दिखाए गए हैं और कुछ जानकारी हमें दी गई, that is information दी गई है, और इसी इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग हमें इस प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। ओके, तो आइए इसको रिकॉल कर लेते हैं कि हमने पिछले टाइम क्या पढ़ा था। नरसिंह, विशाल, विराज, हेमा, ये चारों जो है किसी विलेज फेयर में जाते हैं। विलेज फेयर मतलब गांव में मेला या मंडई लगते हैं। ओके, वहां पर ये गए हैं जहां पर बहुत सारे शॉप्स हैं। ओके, अब परमजीत जो है वो नहीं गया है, तो यहाँ पर परमजीत पूछता है कि आप जब मेले में गए थे तो वहां पर आपने क्या क्या देखा। ओके, तो ये जो बच्चे मेले में घूमने गए थे, ओके, विलेज फेयर में गए थे, नसरीन थी, विशाल था, विराज था, हेमा थी, तो इन्होंने क्या किया, एक टेबल बनाया, एक टेबल बनाया और वहां पर लिखा टाइप्स ऑफ शॉप, किस तरह की दुकानें थी, और नंबर ऑफ शॉप, कितनी दुकानें थी। तो उन्होंने बताया कि फूड आइटम की फाइव शॉप थी, मतलब यहाँ पे फाइव लिखा है मतलब फाइव शॉप, टॉयज की थ्री शॉप थी, क्लॉथ की टू शॉप थी, और जो अदर है बाकी, इनके अलावा जो बाकी शॉप है वो फाइव शॉप्स थी। ओके, अब नसरीन ने क्या किया, यहां पर इस तरह से टेबल बनाया, Vishal show him table, Vishal ने ऐसी टेबल बनाया, पर नसरीन ने क्या की, नसरीन ने कुछ अलग तरह से टेबल बनाई। देखिए इस दोनों टेबल एक जैसी है, देखिए टाइप ऑफ शॉप, यहाँ पर भी टाइप ऑफ शॉप, यहाँ पे शॉप नंबर ऑफ शॉप, यहाँ पर भी नंबर ऑफ शॉप। पर नसरीन ने क्या किया, नंबर ना लिखते हुए शॉप की पिक्चर बना दी। ओके, इसका मतलब कि देखिए यहाँ पर food item 1 2 3 4 5 pictures, toys के लिए 3 पिक्चर्स, क्लॉथ के लिए 2 पिक्चर्स और अदर के लिए 1 2 3 4 5 पिक्चर्स। विशाल पूछता है कि what do you these pictures mean, what does these pictures mean, in picture का मतलब क्या है? तो नसरीन कहती है one picture stand for one shop, एक पिक्चर एक शॉप के लिए। तो अगर यहाँ पर 5 पिक्चर्स है तो 5 शॉप। तो देखिए यहाँ पर 5 शॉप है तो यहाँ 5 पिक्चर, यहाँ 3 शॉप है तो यहाँ 3 पिक्चर, यहाँ 2 शॉप है तो यहाँ 2 पिक्चर और यहाँ पे 5 शॉप है तो अगेन 5 पिक्चर्स। तो इस तरह से जो ग्राफ बनाते हैं उसे ही हम Pictograph कहते हैं। ओके, अब यहाँ पर क्या होगा, अब मुझे बताइए, यहाँ पर एक और क्वेश्चन अराइज होता है, there are 3 toy shop so there are 3 pictures. Hema पूछती है suppose there are lot of shop, मान लीजिए अब यहाँ पर तो 5 शॉप है तो आपने गिन लिया और लिख भी दिया, पर अगर ऐसी 100 शॉप होंगी या हजारों शॉप होंगी, बहुत सारी शॉप होंगी, तब आप क्या करेंगे? क्या तब आप इतने सारे पिक्चर्स ड्रॉ करते रहेंगे? Okay, will you draw so many pictures for that? उतने सारे नंबर्स के लिए उतने सारे पिक्चर ड्रॉ करते रहेंगे? तो उनके साथ जो ताई है वो कहती है no, it is not possible to draw so many pictures every time. हर बार इतनी सारी पिक्चर ड्रॉ करना आसान नहीं होगा। So we pack the mango from our orchards 20 mango in a carat. When we count the total number of crates, we come to know the number of mango we have packed. We can do this with the picture. अब ताई ने क्या किया कि ताई ने एक एग्जाम्पल दिया। वो जब अपने बगीचे में थे तो उन्होंने कुछ कैरेट लिए, ओके, कुछ कैरेट लिए। अब उन्हें बताना था कि हर कैरेट में कितने मैंगोज हैं, हर कैरेट में कितने मैंगो, उन्हें पूरे मैंगो गिनने थे। अब इतना आसान नहीं था, अगर उनके पास बहुत सारी कैरेट होगी तो बहुत सारे मैंगो वो गिनते बैठेंगे, एक एक मैंगो गिनना इतना आसान नहीं था स्टूडेंट। फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा कि we pack mango from our orchards 24 mango to a carat, मतलब एक कैरेट में 24 मैंगो आते हैं, उससे ज्यादा मैंगो नहीं आते। तो उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने बस नंबर ऑफ कैरेट गिन लिए। जैसे उनके पास 10 कैरेट होंगी तो मान लीजिए उन्होंने 10 कैरेट गिन लिया, 1 कैरेट में कितने मैंगो, 24, तो 10 से 24 को मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पर टोटल आंसर मिल जाता है कि 240 मैंगोज उनके ऑर्चर्ड्स में थे।
तो यहां पर क्या हुआ, 24 मैंगो के लिए एक कैरेट शो किया गया, 24 मैंगो के लिए एक कैरेट शो किया गया। अब इसी स्ट्रेटजी को हम Pictograph में आपको बताएंगे कि कैसे Pictograph में इसी टेक्निक का यूज किया जाता है। तो विराज कहता है in the park in front of many house, okay, in the park in front of many house there are 40 rose bushes, 20 hibiscus shrubs and 30 periwinkle shrubs. I will make a table show this using the picture. तो यहां पर उसने क्या किया, पिक्चर बनाया है। ओके, ये 1 2 3 4, यहाँ पे 4 फ्लावर्स बनाए, ये रोज के लिए, ये जो फ्लावर्स है ये रोज शो करते, ये फ्लावर हिबिस्कस को शो करते और ये फ्लावर जो है ये प्रीविंकल्स के फ्लावर्स को शो करते। अब यहां पर स्केल लिखी गई, स्केल यानी होता है एक तरह का मेजरमेंट। अब यहां पर बताया गया कि 1 पिक्चर यानी 10 shrubs, 1 picture means 10 shrubs. Okay, तो एक पिक्चर 10 श्रब्स को शो करता है। तो रोजेस कितने हैं, 40। रोजेस की कितने बुशेस हैं, 40 है। रोजेस की कितनी बुशेस है, 40 बुशेस है। अब 10 के लिए 1 तो 40 के लिए 4, इसलिए यहां पर 1 2 3 4 दिया गया। हिबिस्कस कितने हैं, 20, तो 10 मतलब 1, तो 20 मतलब 2, तो यहां पर देखिए 20 के लिए 2 है। अब यहां पर प्रीविंकल्स के जो है वह है 30, तो 10 मतलब 1, 20 मतलब 2, तो 30 मतलब 3, इसलिए यहां पर दिए हुए 3 प्रीविंकल्स। ओके, 3 पिक्चर्स। तो देखिए इस तरह से इसको Pictograph में शो किया गया है। अब यहां पर एक और एग्जांपल है, chairs are brought from function in a school. Okay, अब स्कूल में लाई गई है चेयर फंक्शन के लिए। Nasreen present this information in the form of pictorial chart. अब नसरीन ने एक पिक्चोरियल मतलब पिक्चर वाला चार्ट बनाई। However instead arranging the picture vertically. Okay, अब यहां पर पिक्चर को उन्होंने इस तरह से अरेंज किया है। She arrange them picture horizontally. Okay, इस तरह से अरेंज करना, इसे हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट कहते हैं। और यहाँ पर देखिए खड़े में अरेंजमेंट हुआ है, इसे वर्टिकल अरेंजमेंट कहते हैं और इसे हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट कहते हैं। Let us see what this chart, sorry, however instead arranging the picture vertically she arranged them horizontally. Let us see what this chart tell us. आइए बताते हैं, आइए देखते हैं कि ये चार्ट हमें क्या बताता है। ये अब यहां पर देखिए टाइप ऑफ चेयर, मेटल की चेयर, प्लास्टिक की चेयर और वुडन मतलब लकड़ी की चेयर। अब यहाँ पे नंबर ऑफ चेयर और यहाँ पे स्केल दिया गया है कि एक पिक्चर यानी 10 चेयर होती है। तो मेटल की चेयर, अगर ये एक पिक्चर है मतलब ये 10 chair, 10 chair, 10 chair, 10 chair, 10 chair, one picture show 10 chair.
तो मेटल की कितनी चेयर होंगी बताइए, है ना। अगर एक पिक्चर मतलब टेन चेयर होती है तो one two three four five, five picture मतलब कितनी हो गई, फिफ्टी चेयर हो जाएगी, है ना। यहां पर भी देखिए प्लास्टिक एक पिक्चर मतलब दस चेयर, तो ये भी टेन चेयर हो गई, ten chair, ten chair, ten chair, chair, ten, ten chair, ten chair and ten chair. So one two three four five six seven eight. So eight यहाँ पर टेन, एट, एट, टेन जो है वो एट टाइम है, तो यहाँ पर हो गई है एटी चेयर्स। और वुडन में ये भी टेन चेयर हुई, ये भी टेन चेयर हुई, टोटल कितनी हो गई, ट्वेंटी चेयर्स। ओके, यहां पर देखिए in the second row eight pictures like are drawn. Okay, इस तरह की आठ पिक्चर ड्रॉ की गई। It means that there are eight into ten, eighty plastic chair. यहां पर एट्टी प्लास्टिक चेयर होगी। Okay, a total fifteen pictures like this. Total कितने पिक्चर है यहां पर देखिए, तो यहां पर है एट, यहां पर है फाइव, एट और फाइव थर्टीन, और थर्टीन और टू फिफ्टीन, टोटल फिफ्टीन चेयर है। ओके, टोटल फिफ्टीन पिक्चर है, तो बताओ टोटल कितने चेयर होगी। तो क्या करना पड़ेगा, फिफ्टीन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा वन फिफ्टी चेयर। ओके, इस तरह से हम इजीली किसी भी इंफॉर्मेशन को गेन कर सकते हैं। और इसी इंफॉर्मेशन पर आपके बुक में एक प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, जिस प्रैक्टिस सेट को इसी वीडियो में हम पूरा कंप्लीट करेंगे। ओके, सो स्टूडेंट्स, इस ये वीडियो कंप्लीट एक ही वीडियो बनने वाला है। इस वीडियो में Pictograph पूरा लेसन खत्म खत्म हो जाएगा, मतलब कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो आइए सॉल्व करते हैं exercise. Okay, study the table and answer the question given below. क्या करना है, टेबल की स्टडी करनी है, टेबल के बारे में समझना है और जो क्वेश्चन पूछे हैं उसके आंसर देने हैं। First, people in a town collect aid for flood affected. कुछ लोग बाढ़ से ग्रस्त हो गए, मतलब बहुत जोरों की बारिश आई जिसके कारण लोगों के घर बर्बाद हो गए। ओके, तो लोग अफेक्टेड हो गए। अब गांव में रहने वाले जो लोग हैं उन्होंने कुछ एड कलेक्ट किया, मतलब मदद कलेक्ट की, लोगों से मदद ली। और ये जो मदद ली गई है, ये मदद, this is the pictorial representation. और ये जो मदद को, ये जो एड को रिप्रेजेंट किया गया है, ये पिक्चोरियल रूप में, पिक्चर्स के रूप में रिप्रेजेंट किया गया है। तो एक कॉलम बना है गिवन एड का, एड गिवन, कौन सी मदद दी गई। Okay, number of family who help, कितने लोगों ने इनकी मदद किया। ओके, तो मेडिसिन कौन कौन सी मदद दी गई, दवाई की मदद दी गई, खाने की फूड आइटम की मदद दी गई, कपड़ों की मदद दी गई और बाकी अदर मदद भी दी गई। मेडिसिन की मदद देने वाले तीन चित्र यहाँ पर बने हुए।
फूड आइटम की मदद देने वाले चार चित्र यहाँ पर बने हुए हैं, कपड़ों की मदद करने वाले दो चित्र यहाँ पर बने हुए और बाकी दूसरी तरह की मदद करने वाले तीन चित्र यहाँ पर बने हुए। लास्ट में हमें यहाँ पर स्केल पूछा और कहता है कि वन पिक्चर, यहाँ पर देखिए एक ही पिक्चर है ना, इसलिए वन पिक्चर मींस ट्वेंटी फैमिलीज, एक पिक्चर यानी ट्वेंटी फैमिली होती है। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन जो अराइज होता है वो ये है, पहला question, how many families give medicine as aid. Aid में मतलब मदद के तौर पर कितने परिवार ने दवाइयां दी। अब यहां पर एक घर मतलब बीस फैमिली होती है, तो यहां पर तीन घर है मतलब तीन पिक्चर्स है। ओके, तो क्या करेंगे, how many families give medicine aid. Okay, तो कितने पिक्चर्स है, one two three. Okay, three pictures. How many family, twenty family, या फिर आप इसे ऐसा कर ले। ओके, ट्वेंटी फैमिली, कितनी पिक्चर्स है, थ्री पिक्चर्स। तो थ्री टू जा सिक्स और ये एक जीरो का जीरो, मतलब सिक्सटी। क्या पूछा है, हाउ मेनी फैमिलीज, तो लिखेंगे सिक्सटी फैमिलीज। ओके, इसको जो आपको लिखना है अपने बुक में क्वेश्चन आंसर के तौर पर लिखना है, मतलब इसे आप लिखेंगे ऊपर और इसका आंसर सॉल्व करके लिखेंगे इसके नीचे। ओके, हम यहीं पर बाजू में आपको सॉल्व करके दिखा रहे हैं, पर आपको प्रॉपरली सॉल्व करना है। ओके, मतलब प्रॉपरली लिखना है। What form of the help was given by the largest number of family. Once again, what forms of help was given by the largest number of family. सबसे ज्यादा, ओके, सबसे ज्यादा किस चीज के लिए मदद दी गई, largest number of family. What form of help, किस प्रकार की मदद मिली सबसे ज्यादा फैमिलीज के तरफ से। तो वो जो मदद थी जो सबसे ज्यादा फैमिलीज ने की है, तो सबसे ज्यादा पिक्चर यहां पर कौन सी है, फूड आइटम की। तो यहां पर जो आंसर होगा वो होगा food item. Okay, now third, what form of aid was given by least number of family. किस तरह की मदद सबसे कम मिली है। ओके, तो क्लॉथ है, क्लॉथ की मदद सबसे कम हुई है, तो यहां पर हम लिखेंगे आंसर में cloth, cloth. Okay, क्लॉथ्स लिख दे। उसके बाद question second, this is a chart showing what kind of fuel is used in the kitchen in 160 house in a village. गांव में टोटल 160 घर है। ओके, कितने घर है स्टूडेंट्स? 160 घर है। अब 160 घर में अलग-अलग तरह का फ्यूल यूज होता है खाना पकाने के लिए। कोई गैस का यूज कर रहा है, कोई केरोसिन का, कोई लकड़ी जला रहा है वुड, और कोई गोबर गैस यूज कर रहा है। तो गैस के यूज करने वाले 1 2 3 4, 4 पिक्चर यहां पर दिए हुए हैं। वन हाउस मीन्स 10 हाउस होते हैं, एक पिक्चर, एक पिक्चर यानी 10 घर। ओके, तो गैस में यहां पर कितने पिक्चर है? 10 पिक्चर है। 1 2 3 4 5 6 7 पिक्चर है केरोसिन के लिए, 2 पिक्चर है वुड के लिए, 3 पिक्चर है गोबर गैस के लिए। ओके, अब what kind of fuel is use in a most house, घरों में सबसे ज्यादा फ्यूल कौन सा यूज हो रहा है, किस प्रकार का फ्यूल सबसे ज्यादा यूज किया जा रहा है? तो सबसे ज्यादा पिक्चर किसकी है? 1 2 3 4 5 6 7 पिक्चर है केरोसिन की। किस प्रकार का फ्यूल, मतलब कौन सा फ्यूल घरों में सबसे ज्यादा यूज हो रहा है, उसका नाम लिखना है, तो वो है केरोसिन। तो यहां लिख देंगे हम केरोसिन। <coughs> केरोसिन यानी घासलेट या मिट्टी का तेल। उसके बाद how many house use gobar gas, gobar gas कितने घर यूज कर रहे हैं? तो यहां पर देखिए कितनी पिक्चर है, 3 पिक्चर है, और एक पिक्चर मतलब कितने हाउस, 10 हाउस। तो 10 into three is equals to 30 house, इसका आंसर होगा 30 house. <coughs> Sorry, how many houses use gas, कितने हाउस गैस यूज कर रही है? तो कितने पिक्चर है, 4 पिक्चर है, और 1 पिक्चर मतलब कितने हाउस, 10 हाउस। तो लिखेंगे 10 into four is equals to 40 house. बस इस तरह से इसे करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 क्या है, a chart showing the crop grown by the family, so the farmer in a village. Okay, village में रहने वाले फार्मर्स का एक चार्ट यहां पर शो हो रहा है। ओके, अब ये जो चार्ट है ये हमें बता रहा है कि कितने फार्मर कौन कौन सी क्रॉप को ग्रो कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर क्रॉप के नाम दिए गए, यहाँ पर नंबर ऑफ फार्मर्स दिए गए, और साथ में बताया गया है कि फार्मर का एक पिक्चर यानी 10 फार्मर होते हैं। तो ज्वार, ओके, jowar, pulses, vegetables and other, ये क्रॉप है, इसने टाइप की क्रॉप है। और ज्वार, ज्वार के लिए कितने पिक्चर्स दिए, 1 2 3 पिक्चर्स। 1 फार्मर मतलब 10 10 10। इससे आप समझ गए होंगे कि कितने फार्मर ज्वार कर रहे, उगा रहे, 30। पल्स वाले कितने फार्मर होंगे, 10 और 10 20। आप चाहे तो इस तरह से यहाँ लिखकर रख सकते हैं। वेजिटेबल वाले कितने फार्मर्स हैं, 1 2 3 4। ओके, 10 अगर 4 टाइम है तो 40, और अदर 1 2 3 10 अगर 3 टाइम है तो 30 फार्मर्स। ओके, अब इसके अकॉर्डिंग आप इसके आंसर इजीली दे सकते हैं। तो पहला है how many farmers grow jowar, jowar कितने फार्मर ग्रो करते हैं। ओके, तो यहां पर लिखेंगे आंसर, आंसर जो है वो क्या है, 40 farmers. Okay, which crop is grown by the least number of family, नहीं ज्वार वाले 30 फार्मर्स है, sorry, answer 30 farmer. Which crop is grown by the least number of farmers, कौन से फार्मर्स जो है सबसे कम क्रॉप कौन सी ग्रो हो रही है। ओके, सबसे कम फार्मर किस क्रॉप को ग्रो कर रहे हैं, तो वह है पल्सेस, तो यहां लिखेंगे पल्सेस। उसके बाद how many more farmer grow vegetable than pulses, देखिए वेजिटेबल उगाने वाले कितने फार्मर है और पल्सेस उगाने वाले कितने फार्मर है, तो पल्सेस उगाने वाले फार्मर कम है और वेजिटेबल उगाने वाले ज्यादा है। तो क्या पूछा, how many more farmer, तो कितने फार्मर ज्यादा है जो वेजिटेबल्स को उगाते हैं पल्सेस के अकॉर्डिंग। तो यहां पर देखिए पल्सेस वाले फार्मर कितने हैं, पल्सेस यहां लिखेंगे, यहां लिखेंगे सबसे पहले वेजिटेबल, वेजिटेबल वाले कितने हैं भाई, वेजिटेबल, इसे थोड़ा बड़ा कर दे, आपको बताते कैसे इसको सॉल्व करना है। ओके, यहां लिखे हमने वेजिटेबल माइनस पल्सेस, वेजिटेबल कितने हैं 40, पल्सेस कितने हैं 20, तो आंसर कितना आ जाएगा 40 माइनस 20, 20 फार्मर। ओके, 20 फार्मर। उसके बाद 4, a chart showing, a chart showing what colors were worn by children to school on the day when the school uniform was not compulsory. तो स्कूल में एक दिन होता है जिस दिन स्कूल यूनिफॉर्म जो है वो कंपलसरी नहीं होता, उस दिन बच्चे कलरफुल ड्रेस पहन कर आते हैं। ओके, तो यहाँ पर एक चार्ट शो किया गया है, ओके, कि कुछ बच्चों ने अलग-अलग तरह के, सभी बच्चों ने अलग-अलग तरह के कपड़े पहन कर आए हुए। तो रेड कलर पहनने वाले बच्चे यहाँ शो किए गए, ब्लू कलर पहनने वाले यहाँ, ग्रीन यहाँ और येलो यहाँ। तो यहाँ पर कहा गया है कि वन पिक्चर यानी 5 चिल्ड्रन होते हैं। ओके, तो ये हो गया नंबर ऑफ स्टूडेंट और ये हो गया कलर ऑफ क्लॉथ। इस तरह से यहाँ पर शो किया गया। देखिए ग्राफिकल मेथड में यहाँ पर शो किया गया है। ये हो गया नंबर ऑफ स्टूडेंट, ओके, और ये हो गया कलर ऑफ क्लॉथ। ये टेबल नहीं है, ये ग्राफिकल मेथड में शो किया गया है। और साथ में कहा गया है कि फाइव चिल्ड्रंस यानी मतलब वन पिक्चर यानी फाइव चिल्ड्रंस होते हैं। क्वेश्चन पूछा है how many childrens are there in the class, तो क्लास में टोटल कितने बच्चे होंगे। ओके, तो पिक्चर्स को काउंट करना होगा, one two three four five six seven, seven student है, ओके सॉरी सेवन पिक्चर है और वन पिक्चर मीन्स फाइव चिल्ड्रन, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। तो यहाँ पर हम आंसर लिख सकते हैं। ओके, अब हम आपको बताएंगे कि इस तरह से आंसर आपको लिखना है। अभी तक हमने आपको डायरेक्ट आंसर लिखना सिखाया था, अब हम इन पिक्चर से आपको वर्ड में पूरे वाक्य में आंसर लिखना सिखाएंगे। आप कोशिश कीजिए कि हर तरह के क्वेश्चन में आप इसे अप्लाई करें, सभी क्वेश्चन में आप इसे पूरे वाक्य में मतलब फुल सेंटेंस में आंसर लिखें। So how many childrens are there in the classes, तो लिखेंगे there are thirty student in the class. Okay, उसके बाद मतलब यहाँ पे थर्टी स्टूडेंट्स, हमने थर्टी स्टूडेंट्स लिख दिया। How many children wore yellow cloth, yellow cloth कितने बच्चों ने पहना है, तो येलो के लिए एक ही पिक्चर है तो लिखेंगे five children. So how many children wore yellow cloths, तो लिखेंगे फाइव चिल्ड्रन वोर येलो क्लॉथ्स। उसके बाद नेक्स्ट है what colour did the largest number of children wear. Okay, सबसे ज्यादा कलर कौन सा पहना गया, and how many more that the colour, and how many wore that colour. What colour did the largest number of children wear, वो कौन सा कलर है जो सबसे ज्यादा बच्चों ने पहना, और how many wore that colour, और कितने बच्चों ने उस कलर को पहना। तो सबसे ज्यादा पहना गया कलर है वो है रेड। ओके, और एक पिक्चर मतलब फाइव, तो ये भी फाइव, तो ये फाइव, तो फाइव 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 होता है फिफ्टीन, फाइव थ्री are fifteen. Okay, तो यहां पर हम आंसर लिखेंगे what colour did the largest number of children wore, तो लिखेंगे रेड कलर, आंसर में red colour the greatest number of children wear? Okay, and how many more, how many wore that color, और कितने बच्चों ने उस कलर को पहना। सो, इसका भी आंसर क्या आएगा, नेक्स्ट आंसर होगा how many wore that colour, तो लिखेंगे 15 children wore that colour. Okay, बस इस तरह से इसे लिखना था। सो स्टूडेंट्स देखिए, इसी के साथ, इसी क्वेश्चन के साथ ये जो लेसन है Pictograph, ये पूरी तरह से यहाँ पर कंप्लीट होता है। आई होप दैट Pictograph आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा किस तरह से हम पिक्चर का यूज करके इंफॉर्मेशन बता सकते हैं और इंफॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल में अगर पहली बार है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम करेंगे next lesson number 16। So till then, bye bye.